अब हम बात करते हैं जुआर पर जुआर जो है ये समानी रूप से खरीफ और रभी दोनों मौसम की फसल होती है और हम बात करें खाद्यान फसल के रूप में तो हम देखते हैं कि गेहूं और चावल के बाद जुआर जुआर जो है ये भारत की महत्तपूर्ण खाद्यान फस लेकिन पूरे प्रायदीपी भारत की ये सबसे महत्वपोन जो है खाद्यपदार्थी कहें हम ये खाद्यान फसल है चुकि एक मोटा अनाज है इसलिए इसकी जो कृषी है ये समान्य वर्षा वाले छेत्रों में बिना सिचाई के भी की जा सकती है हम इसके उत्पादन से संबंधित भौगौलिक दर्शा की बात करें तो देखेंगे जोर के उत्पादन के लिए लगभग 25 से 30 डिगरी सेल्सियस तापमान की आवशक्ता होती है जब ये पौधा उगता है तो 50 सेंटिमीटर की आवशक्ता होती है और जहां कहीं भी जिन छेत मिट्टी की हम बात करें तो जलोड और चिकनी मिट्टी जोर की उत्पादन के लिए सबसे अधी कुपयुक्त होती है लेकिन इसके अलावा भी अगर कहीं दोमट मिट्टी बलुवा सहित जो और अन्य कई प्रकार की मिट्टिया मिलती है वहां पर भी जोर का उत्पादन कि जा सकता है हम देखें महाराष्ठ है करनाटक और मध्य प्रदेश यह तीनों राज्य मिलकर पूरे देश का लगभग असी प्रतिशत जोर जो है वह उत्पादन करते हैं जोर की प्रमुख किस्मों की जब हम बात करते हैं तो देखते हैं CS V1, CS V7, CSH1 और CSH8 यह जो है यह जोर की महत्पूर्ण किस्मे हैं जो भारत में उत्पादित की जाती हैं सबसे बड़े उत्पादक की हम बात करें तो सबसे बड़ा उत्पादक भारत में महाराष्ठ राजी है और इसके बाद क्रम्शह, करनाटक और तमिल लाडू का इस इन तीनों राजियों के अतिरिक्त जो अन्य उत्पादक राजी हैं उसमें राजस्थान हैं आंध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजराद और हरियाना यहां पर भी जोर का उत्पादन प्रमुकता से किया जाता हैं जोर के बाद हम देखते हैं बा बाजरा जो है ये एक प्रमुक रूप से खरीब फसल है और हम यदि मोटे अनाजों की बात करें या मोटे खाद्यान फसलों की बात करें तो ज्वार के बाद बाजरा जो है ये दूसरा महत्तपूर्ण मोटा अनाज है जिसे भोजन के रूप में प्रयोक किया जाता है और कप्रयोग किया जाता है यह बाजरा जो है यह देश की शुष्क जलवायू वाली फसल है अब भागौलिक दशाओं के विशे में बात करें तो इसके उत्पादन के लिए लगभग 25 डिग्री से 30 डिग्री सेंटिग्रेट तापमान के आवर्शकता होती है 40 से 50 सेंटिमीटर वार्शिक वर्शा अवर्शक होती है और मिट्टियों में हम देखें तो हल्की जो बलूई मिट्टी होती है और इसके साथ ही साथ काली और लाल मिट्टी में भी इसका बहुत अच्छी तरह से बाजरे का उत्पादन किया जाता है भारत का लगभग आधा उत्पादन बाजरे का अकेले राजस्थान में किया जाता है या राजस्थान से प्राप्ति किया जाता है और इसके अतरिक्त राजस्थान के अलावा हम देखेंगे कि महारास्थ हैं उत्तर प्रदेश हैं और गुजरात यहां पर भी प्रमुक्ता से बाजरे का उत्पादन किया जाता है बाजरे के प्रमुख किस्मों के विसे में बात करें तो हम देखते हैं कि बाबा पूरी मोती और Hb3 और Hb4 जो है इसकी प्रमुख किस्में हैं बाजरे के बाद देखते हैं हम मक्का मक्का जो है ये एक मोटा नाज है जिसे मनुष्य भ सारे के रूप में भी प्रयोग किया जाता हैं महत्तोपूर्ण भौगॉलिक दर्शा के विशह में बात करें तो देखते हैं तापमान लगभग 25 से 30 डिगरी सेंटिक्रेट तापमान के आवश्चक्ता होती है 50 से 80 सेंटिमीटर औसत वार्शिक वर्षा चाहिए इसके उत्प करनाटक में किया जाता है और इसके बाद हम देखते हैं करनाटक मध्यप्रदेश और बिहार का स्थान आता है तो यह हो गए ओनाज यहा मोटी खाद्यान फस्ले अब दलान फसलों की विशह में बात करते हैं दाले जो होती हैं वो दालों में प्रोटीन की प्रचुर मात्रा होने के कारण ये जितने भी शाकाहारी होते हैं शाकाहारी भोजन लेने वाले लोग होते हैं उनके लिए ये प्रोटीन का प्रमुख स्रोथ होने के कारण उनके भोजन का मुख्य या प्रमुख भाग होता है जलीदार पौधा होने के कारण यह जो वायू मंदल में नाइट्रोजन उपस्थित होता है उसे यह नाइट्रोजन योगी करण करके प्रत्यक्षरूप से प्राफ्थित कर लेता है और चुकि इसमें नाइट्रोजन यह प्रदान करता है भूमी को इसलिए जमीन में या में नाइट्रोजन की उपलब्धता हो जाती है और इसके कारण प्राक्रितिक रूप से उस स्थान की मृदा का उपजाऊपन जो है वो बढ़ जाता है भारत के लगभग सभी भागों में असे डाल का उत्पादन किया जाता है लेकिन हम अधिक्तम उत्पादन की बात करें तो दक्कन का पठार है मध्य पठारी भाग है और इसके साथ ही साथ उत्तर पशिम के जो शुष्क भाग या इस्थान है उन छेत्रों में भी दालो का उत्पादन किया जाता है उने देश में जितनी भी फसले उत्पादित की जाती है या उसके कुल बोये गे छेत्र का और हम भारत में देखेंगे कि जो अधिकांश्त जो दाले होती हैं वो अन्य फसलों के साथ शश्या वर्तन करके उगाई जाती हैं ताकि उन छेत्रों में मृदा का जो अजाऊपन है वो बढ़ जाए मतलब पहले चावल उगा लिया फिर दालो का उत्पादन कर लिया या गे वो क्रमशह बनी रहती है हम भारत में देखेंगे तो चना और अरहर या हम जिसे तूर भी कहते हैं ये भारत की महत्पूर्ण दाले हैं हम बात करते हैं चना के विशाय पर तो चना जो है ये उपोश्न कटी बंधी छेत्रों की फसल है ये मुख्यरूप से वर्षा आधारि फसल है और हम देखते हैं कि ये हमारे भारत देश में मध्य छेत्र में पश्यमी छेत्र में और उत्तर पश्यमी जो भाग हैं वहां पर रभी की फसल के रूप में उगाई जाती हैं चुकि ये रभी की फसल है इसलिए हमें पता है रभी की फसल जो है लगभग सितंबर से सबसे बड़ा उतपादक या हम कहें कि सरवाधिक उतपादन करने वाला जो राजी है वो मध्यप्रदेश है और ये पूरे भारत का जितना भी दाल उत्पादन होता है उसका लगभग 41 या 41 परसेंट जो उत्पादन है वो मध्यप्रदेश करता है इसमें जो प्रमुख जीलों की हम बात कर लें तो हम देखते हैं विदीशा है भिंड मुरैना इसके साथ ही साथ जबलपूर होशंगाबाद यहां पर प्रमुख रूप से दालों का उत्पादन किया जाता है दूसरा इस्थान भारत में राजस्थान का है और राजस्थान जो है वो लगभग 13 प्रतिशत उत्पादन करके भारत में दूसरे इस्थान पर है और यहां पर हम देखते हैं गंगा नगर, अलवर, अलवर के साथ जुन-जुन और हनुमानगड यहां पर प्रमुक रूप से डाल का उत्पादन होता है भारत में तीसरा इस्थान महाराष्ट का है और महाराष्ट लगभग 11.5-6 प्रतिशत पुरे देश के उत्पादन का करता है यहां पर औरंगाबाल, नासिक, नांदेड यह जो हैं महाराष्ट के प्रमुक उत्पादक जीले हैं या इस्थान हैं और इन तीनों राज्यों के अतिरिक्त हम देखेंगे कि आंध्यप्रदेश, उत्तैप्रदेश, चत्तिसगड, गुजरात हो गया, बिहार, ओडिसा और प भारत में चने का उत्पादन, उननिस सो सत्तर इकत्तर में हम देख रहे हैं, बावन लाग टन उत्पादन हुआ हैं चने का, जो दो हजार, दो हजार एक में इसमें कमी आई हैं, और ये 38.6 लाग टन हो गया, 2011-12 में इसमें पुना व्रिद्धिक देखने को मिलती है, जो 77 लाग टन हो गया है, और 2013-14 में 95.3 लाग टन, 2014-15 में इसका उत्पादन, 71.7 लाग टन हुआ हैं, चने का उत्पादन, अगली जो महत्वपूर्ण दाल है, तूर या जिसे हम अरहर भी कहते हैं, ये भारत की दूसरी महत्वपूर्ण दाल है, और मुख्य रूप से ये खरीप की फसल होती है, लेकिन हम देखेंगे कि जहां पर जो कम ठंडे छेत्र होते हैं, वहां पर ये रभी की मौसम के रू इसलों के साथ इसे शुष्क फसल के रूप में या फसल संयोजन के रूप में उगाया जाता है, भागलिक दशाएं, तो तूर या अरहर के उत्पादन के लिए लगभग 20 से 25 डिगरी सेल्सियस तापमान के आवशकता होती है, 40 से 50 सेंटिमीटर वार्षिक वर्षा हैं भारत में इसके उत्पादन की हम बात करें तो महाराश्ट जो है यह पहले इस्थान पर है और पूरे भारत का लगभग एक चौथाई उत्पादन जो है वो महाराश्ट में किया जाता है, यहाँ पर यवत्माल, अमरावती, वर्धा और नाकपूर यह प्रमुक छेतर ह जहां पर अरहर का उत्पादन होता है दूसरा इस्थान मध्य प्रदेश का है मध्य प्रदेश जो है वो लगभक 18.4 प्रतिशत अरहर का उत्पादन करता है और यहां पर होशंगाबाद, बैतुल, नरसिंगपूर, छिंदवाडा और देवास और सीधी जो हैं यह पुन छेत्र हैं अरहर के उत्पादन के इन महाराष्ट और मध्य प्रदेश के अलावा भारत में करनाटक हो गया गुजरात, जारखंड, आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश में प्रमुक रूप से अरहर का उत्पादन किया जाता है अब हम देखते हैं भारत में दूर का उत्पादन उनिस सो सत्तरी खर्तर में 18.8 लाग टन, 2000-2001 के दौरान 22.5 लाग टन, जो बढ़कर 2011-12 में 26.5 लाग टन हो गया है, और इसमें पुना वृद्धी देखने को मिलती है, 2013-14 के दौरान और ये बढ़कर 31.7 लाग टन हो गया है, और 2014-15 के दौरान इसमे थोड़ी कमी देखने को मिल रही है, जो उत्पाधन घटकर 27.8 लाग टन हो गया, तो ये हो गई दलहन फसलों की बात, अब हम देखते हैं तिलहन फसलों के विशय में, तिलहन फसले जो होती हैं, हमें पता है, बच्चों आप जान रहे हैं कि तिलहन फसलों से तेल प्राप में खाना बनाने के लिए, दवाईया बनाने के लिए और अलग-अलग उद्योगों में हम बात करें, तो जैसे साबुन हो गया, या मशीन का तेल, या पॉलिश और मोम बत्ती, इस प्रकार के उद्योगों में भी इन तिलहन फसलों से निकलने वाले तेल का प्रयोग किया जाता है, तिलहनों से तेल निकालने के बाद जो खली बच जाती है, ये खली जो है, वो पशों के लिए एक पॉस्टिक आहार का काम करती है, अब हम देखें कि जिन छेत्रों में या जिस भूमी में जैसे दलहन फसले लगाने से नाइट्रोजन की पूर्ती होती थी, उसी प्रकार इन तिलहन फसलों को लगाने से भी उस भूमी में नाइट्रोजन जो है वो बढ़ता है और साथ ही साथ उस पूरी भूमी की जो मृदा होती है, मिट्टी होती है, उसकी उर्वरा शक्ती में वरिधी हो जाती है, अब हम देखते हैं कि प्रमुख तिलहन फसलें कौ पौधा है, मतलब ब्राजील जो है वो इसकी जन्म है स्थली है, और भारत की हम बात करें, तो भारत की एक महत्तोपूर्ण तिलहन फसल है, कुल उत्पादन में जो है 50 प्रतिशत और उससे भी अधिक जो उत्पादन है वो मुंफली का किया जाता है, मुंफली की गीरी में प्रोटीन और विटामीन ये बहुत प्रचूर मात्रा में होती है, इसलिए हम ये देखेंगे कि सश्या वरतन जो किया जाता है फसलों में इसके लिए ये बहुत ही उप्योगी होती है, मिटी को नाइट्रोजन तो इससे मिलता ही है, अब भागॉलिक दशा के विशे में ब आवर्शक्ता होती है मुंफली की उत्पादन में और वर्शा जो है वो लगभग 50 से 75 सेंटीमीटर वर्शा की आवर्शक्ता होती है, जो पाला है किसी स्थान की जलवायू जहां पर पाला पड़ता है ये हम कहें कि बहुत लंबी शुषक आओधी होती है या बहुत लंब वर्शा वाली जो अवधी होती है ये इसकी फसल के लिए हानिकारक या नुकसान दे होती है उत्पादन के विशे में बात करें तो गुजरात जो है ये पहले इस्थान पर है मतलब पूरे भारत में सरवाधिक मुंफली का उत्पादन गुजरात में होता है वर्ष 2014-15 में ह इसके जो प्रमुक छेत्र या प्रमुक जीलो की हम बात करें तो हम देखते हैं कि जूनागर है जामनगर, अमरेली, राजकोट, भावनगर और सूरत यहां के महत्वपूर्ण छेत्र हैं जहां पर मुंफली उत्पादन किया जाता है दूसरा इस्थान जो है वो तमिल लाडू के बल्लालार, अरकार्ट और इसके साथ ही सेलम और तिरुचरापली जो है वो तमिल नाडू के प्रमुक मुंफली उत्पादक छेत्र हैं तीसरा इस्थान आंध्र प्रदेश का है और हम देखेंगे कि आंध्र प्रदेश में लगभग देश का 12 प्रतिशत मुंफ कौन से छेत्र हैं तो हम देख रहे हैं आपर चिंतूर है, कुर्णूल है और अनन्तपूर ये प्रमुक छेत्र हैं जहां पर मुंफली प्रमुकता से उत्पादित की जाती है अब गुजरात, तमिल नाडू और आंध्र प्रदेश इन तीन राजियों के अतरिक्त अन्य उत उत्पादन होता है भारत में मुंफली का उत्पादन में लगभग 61,10 उत्पादन हुआ था मुंफली का जो बढ़कर 1990,90 में 75,1,10 हो गया 2011-12 में 79,6,10 है 2012-13 में 47,6,10 हुआ और इसमें लगातार व्रिद्धी हमें मिल रही है जो 2014-15 में बढ़कर 65,6,10 हो गया है हमने बात की थी तिलहन फसलों में कि दो जो हैं वो प्रमुक तिलहन फसल हैं भारत के पहला मुंफली और दूसरा लाही यह हम जिसको तोरिया और सरसो भी कहते हैं देखते हैं मुंफली के बाद तोरिया और सरसो भारत के दूसरे महत्वपूर्ण तिलहन फसले हैं इन फसलों में तेल की मात्रा है वो 25-45 प्रतिशत तक होती है और हमें पता है इसका उपियोग जो है वो खाना बनाने के लिए अचार डालने के लिए और अन्य बहुत सारे उपियोग जो है इनके किये जाते हैं ये जो है तोरिया या सरसों ये समानी रूप से हम देखेंगे कि गेहूं, जौ, चना, मटर आदी के साथ मिश्रित फसल के रूप में इन्हें उगाया जाता है इनी फसलों की भाती इसे हम देखते हैं, सतलज गंगा जो मैदान है उसकी समषितोशन जलवाईू में ही ये पउधा जो है या ये फसल जो है वो अच्छी तरह से उत्पन होती है और हम अपने दक्षिन भारत में देखें, तो दक्षिन भारत की जो उष्ण जलवाईू है, इस छेत्र में यह फसल जो है वो बहुत उगती है, लेकिन इसकी अलग से जो खेती है वो बहुत कम होती है, इसे मिश्रित फसल के रूप में ही अधिकांश तया उगाया जाता है. प्रतिशत भाग टेल के लिए 10 प्रतिशत लगभग जो हिस्सा है वो खाद के लिए 5 प्रतिशत भाग जो है वो बीच के लिए उत्पादित किया जाता है और लगभग शेश जो 3 प्रतिशत बचा उसे निरियात कर दिया जाता है तो यह हो गई अलग-अलग फसलों के उत्प या रेशेदार फसल की बात की है, तो इनकी भौगॉलिक दशाएं किस प्रकार की होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए, उत्पादर में भारत का इस्थान, सभी के लगभग दो से तीन जो उत्पादक छेतर हैं या उत्पादक राजी जो हैं वो आपको याद होने तो इस तरह से आपको इस पूरे चैप्टर को तयार करना है। और 2014-15 में ये 63.1 लाग तन हो गया है।